पात उस बाबा की जिसने आस्था के नाम पर लोगों को खूप ठागा कल की महराज नाम तो सुना ही होगा वेलनेस गुरू कल की भगवान और स्वयमभू विश्नु अवतार बताने वाले कल की महराज और विजय कुमार का काला सच सामने आ चुका है किसी जमाने में LIC में कलर्क हुआ करता था कल की महराज चेनने में कल जब इंकम टैक्स ने तीन राज्जियों में कल की महराज के 40 ठीकानों पर छापा मारा तो होश उडगे सबके चापों से 500 करोड की संपत्ती का खुलासा हुआ है 44 करोड तो केवल कैश ही मिला है 18 करोड के अमेरिकी डॉलर्स मिले है 26 करोड की कीमत के 90 किलो सोना बरामत हुआ है 5 करोड के हीरे मिले है देखिये और सोचिये कैसे सोयमभू कल की महराज ने काले धन से अपने आध्यात्मिक आडंबर का श्रिंगार किया हुआ था इंकम टैक्स को भनक लगी थी कि कल की महराज की ट्रस्ट कमपनिया कमाई तो खुब कर रही है लेकिन टैक्स चुका नहीं रही इसी परताल बेच्छा पिमारी हुई तो अगोशित धन की वर्षा होने लगी 44 करोड रुपे कैश मिले हैं केवल कैश ही मिला है कल की भगवान के काले सामराज जिसे 44 करोड का कैश अकूट संपत्ती 18 करोड के मूले के डॉलर मिले हैं अमेरिकी डॉलर चिनकी कीवत अगर लगाई जाए तो 18 करोड 26 करोड रुपे के 88 किलो सोने के जेवरात मिले हैं आप बस गिनते जाईए लिस्ट लंबी है 5 करोड के 1271 करेट के हीरे मिले हैं जावारात से लदेवए महराज हैं ये 409 करोड रुपे के लेंदेन की रसीदे मिली है 409 करोड सोचिये जितनी की अगोशित संपत्ती उससे ज्यादा की लेंदेन 500 करोड रुपे की अगोशित संपत्ती का पता चला है कलकी महराज के पास 500 करोरों की अगोशित संपत्ती है ये जानकारी मिली है कलकी भगवान के काले सामराज जी की तस्वीर उसका पूरा आखड़ा, उसका पूरा लेखा जोका आपके सामने तो आता संपत्ती है इस बाबा के पास वेलनेस्ट गुरु खुद को बताते हैं लेकिन इनका पूरा प्रोफाइल क्या है ये भी सबज लिजे कौन है आकरकार ये कल की गुरु अब हम आपको ग्राफिक्स के जरीए ये भी समझा देते हैं ये कल की गुरु है कौन देखिए वेलनेस्ट गुरु की तौर पर ये मश साल है खुद को भगवान विश्णू का दस्वा अफ्तार बताता है ये तीस साल पहले लाइफ इंश्रेंस कंपनी में बतार क्लर्क काम करता था में नौकरी छोड़कर जिवाश्रम की स्थापना की करनाटक के चितूर में एक युनिवर्सिटी भी खोली तो अपनाजा लगाईए कैसे इसका पूरा ग्रोथ हुआ है सुनब्बे में खुद को विश्णु अफ्तार घुशित कर दिया और उसके बाद लोगों को ठगता गया आद्ध्यात्मिक ट्रेनिंग के लिए देश विदेश में कई सारे आश्रम इसने खोले रियल एस्टेट निर्मान खेल में भी इन्होंने पैसे लगाए तो कुल मिल स्तिति कल की महराज के सामराज जी की आपके सामने हमने रख दी लेकिन बड़ा सवाल ये है कि कल की महराज एक आखिर खिदक प्रहुंप को調 पनकी आकोच्छ प्रहण संपत्ति का पता चल गया छापे मारी के बाद गिनने वालों के होश उर गये होंगे लेकिन बड़ा सवाल यह है महाराज साब कहा है अधिसे बिल्कुल अब तक इसकी कोड़ी जानकारी सामने नहीं आए कि आखिर कलकी भगवान जो खुद को भगवान बताते हैं वो आखिर कहां पर लेकिन जिस तरह से इतनी बड़ी रकम जो है आई टी रेट के दोरान सामने उसे एक बार सरूर सामने आ गई है कि किस तरह से जब लोग अंधे हो जाते हैं ऐसे बाबाओं की भक्ती में तो उनका धंदा जो है वो चमकने लगता है खुद को भगवान विश्णु का दस्वा अफ्तार बताते हैं और साथी विशेश दर्शन करने के लिए 25,000 र जो उन्होंने ये पुरा जो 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 जनी उनकी देखी गई है उसमें काफे कुछ शॉकिंग जो है जिकानों पर जिस तरह से कही ऐसी रकम सामने आई उसके बाद सवाल कही उट रहे हैं साथी करीब तीन सो लोगों पर जो इंवेस्टिगेशन किया गया जब आईटी रेड कि चली हाला कि अब तक ये पता नहीं लग पाया है कि करकी बपान कुछ कहा पर है